नमास्कावल दोस्तों अल्ला एक्जाम में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लिएगा और बेल आइकन जरू हेज दो 2018 बठी का पहला सिल जो पेपर कई यूट्यूब पे बोला जा रहा था कि मैं करवा कर रहूंगा मैं जो कौनगा वही होगा यह होगा पहला भी कैंसल ओगा पूरा कैंसल अब इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता अभी आज बोर्ड की मीटिंग होई उसमें बो पूलिस का जो केंसिल हुआ है वही एक्जाम वो करा ले जल्दी से ताकि इस साल की अंतक भर्ती क्लियर कर दी जाए क्योंकि अगर पहली सिफ्ट का एक्जाम केंसिल करा जाता है तो दो गुना वर्क लोड हो जाएगा पूरा पेपर एक तरह से फिर से कराना पड़ जाएगा और फिर से पूरी मेरे डेस्ट बनेगी और फिर से उसमें अगर कोई वाल हुए तो फिर से पूरा मतलब प्रोस्ट चलेगा तो इस तरह से बोड चाहता है कि किवल जो सेकेंड सिफ्ट वाला पेपर कैंसिल हुआ है अठा आठारव उननीस का वही किवल एक्जाम लिया जाए तो अभी दस सितंबर को जो केस की सुनवाई होने वाली हाई कोड में उससे पहले नौ सितंबर को बोड फिर से ए दाते हैं वहाई हैं कर दी होका कुछनी और कि इ偏 बहुत अंस्यांट बनेелов रेसे इता कुछ भी नहीं थै ना तो आंसर ज्ञेंदा गलत है और ना ही उसमें कुई आपको अभी तक तो यह समझ में आ गए होगा कि यूपी पूलिस का कोई भी परती बिना कोट में जाय हुए रह नहीं सकती कोर्ट में जाना ही है और एक साल से कम तो इसमें मिनिमम लगना ही नहीं है कोई परती आप उठा के देख लिए मिनिमम एक साल तो लगी जाता है उसके बाद केस कोर्ट के जहरी यह होता ही रहता यूपी पुलिस में तो आप अगर कोई अलग एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं सब्सक्राइब करें तो आप बनाया रखिए जैसे एक्जाम की कोई सेकेंड सिर्फ का अगर एक्जाम आपका था जैसे कोई रिल्टर नियु जाती है मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूंगा आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आकन जरूर दबा लीजिए थांक्स पर